हेलो फ्रेंड्स, आज हम विंडोज़ सेवन में सर्विस पैक इंस्टॉल कैसे करते हैं। सबसे पहले हमने स्टार्ट के बटन पे जाना है, देन उसके बाद सर्च बार में हमने टाइप करना है R E G E D I T, इस पर एंटर कर देना है। इस तरीके का अलाउ करने के लिए यस करना है हमने। देन उसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा। हमने लोकल मशीन वाले इंटरफेस में जाना है इस तरीके से, इस तरीके से। इसके बाद हमने यहाँ पे सिस्टम में जाना है। सिस्टम में जाने के बाद करंट कंट्रोल सेटअप में जाओगे। करंट कंट्रोल सेटअप के बाद देन कंट्रोल में, देन इसके बाद इसके बाद इसको स्क्रॉल करना नीचे, फिर यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा विंडोज़ करके, विंडोज़ करके ये ऑप्शन है। इसको जैसे ही खोलोगे आप इस तरीके का इंटरफेस आएगा आपके पास। इसमें आपने सी एच डी वर्जन में जाना है। जैसे आप सी एच डी वर्जन पे जाओगे तो आपको इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसमें जैसे मेरे लैपटॉप में अभी सर्विस पैक इंस्टॉल है ऑलरेडी, तो इसमें हंड्रेड दिखा रहा। अगर आपके में सर्विस पैक नहीं है तो यहाँ पे ज़ीरो दिखाएगा। अगर मैं इसको सर्विस पैक टू इंस्टॉल करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे टू हंड्रेड टाइप करूँगा। टू हंड्रेड टाइप करने के बाद मैं इसको ओके कर दूँगा। ओके करने के बाद मैं इसको कट कर दूँगा, क्रॉस कर दूँगा। देन उसके बाद मुझे अपने सिस्टम को रिस्टार्ट करना होगा। रिस्टार्ट करके देखते हैं, खुल रहा सिस्टम। ये हमारा सिस्टम खुल चुका है। अब जैसे मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाऊंगा, इसमें राइट क्लिक करूंगा, प्रॉपर्टीज़ में गया तो मेरे को ये देखो आप यहाँ पे, ये यहाँ पे मेरा सर्विस पैक वन तो ऑलरेडी इंस्टॉल था, देन अब सर्विस पैक टू दिखा रहा है यहाँ पे। इस तरीके से आपने सर्विस पैक अपने सिस्टम में डाल सकते हो। Thank you.